Bismillahirrahmanirrahim. The Heckscher-Ohlin theory is uh, our topic of today and we are going to discuss it. Let we see कि ये क्या है Heckscher-Ohlin theory और Heckscher-Ohlin theorem. Uh, मैं आपको थोड़े कंटेंट्स वाजे कर दूं कि हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं। हम सबसे पहले ये देखेंगे कि इसके और अदर नेम्स क्या हैं, हेक्शर-ओहलिन के और नेम्स क्या हैं ये भी देखेंगे। आज हम ये भी देखेंगे कि फैक्टर एंडोवमेंट्स जो हैं वो कौन-कौन सी होती हैं इंटरनेशनल ट्रेड में, और इली हेक्शर और ब्रिटल ओलन थीरी जो है वो क्या है, यानी थीरम क्या है, और इसकी अजम्पशंस, इसकी लिमिटेशंस, बल्कि हम डायग्रामेटिकली भी देखेंगे कि इसको कैसे इंटरनेशनल ट्रेड को वो ड्रॉ करते हैं और उसका कॉन्सेप्ट देते हैं with their production possibility frontiers. अब इसके जो फर्दर नेम्स हैं इसी हेक्शर-ओहलिन मॉडल के जो फर्दर नेम्स हैं वो आपके सामने। इसको हम modern theory of international trade भी कहते हैं, हम इसे एचओ थ्योरी या एचओ थ्योरम भी कहते हैं, फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी भी हम इसी को कहते हैं, और फैक्टर एंडोवमेंट थ्योरी भी इसी को कहते हैं, रिलेटिव फैक्टर एंडोवमेंट थ्योरी भी इसी का नेम है, और एचओ मॉडल भी कहते हैं। तो इसमें से किसी भी नेम से आपको पूछा जाए तो इसका मतलब यही थ्योरी है जो कि आज हम अंडरस्टैंड करने जा रहे हैं। तो ये मुख्तलिफ नेम्स थे आपके सामने। अब हम इसको बाकायदा तौर पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ फैक्टर एंडोवमेंट्स, कौन से फैक्टर हैं जो हम लगाते हैं इंटरनेशनल ट्रेड में। हम लैंड का इस्तेमाल होता है फैक्टर एंडोवमेंट्स में आता है, लेबर का इस्तेमाल होता है, कैपिटल है, नेचुरल रिसोर्सेज की एंडोवमेंट होती है, और उसके अलावा क्लाइमेट एटसेट्रा वो भी डिस्कशन में लाया जाता है अंडर एचओ मॉडल और in Heckscher Ohlin theory. First of all इसकी अजम्पशंस देखो, इकोनॉमिक्स में कोई भी थीरीज हैं वो तभी तो ट्रू प्रूव होती हैं जब उसकी कुछ ना कुछ एजम्पशंस हैं, मतलब अज्यूम हम कर लेते हैं, उनको कांस्टेंट अज्यूम कर लेते हैं। तो Heckscher Ohlin theory explains the modern approach to international trade on the following basis of following assumptions. वो अजम्पशंस मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये अजम्पशंस क्या हैं आप इनको गौर से देखिएगा। पहले there are two countries involved, कि इंटरनेशनल ट्रेड में कितने कंट्रीज हैं? दो countries, like Pakistan US, like Pakistan Bangladesh, something else. मतलब दो कंट्रीज इंटरनेशनल ट्रेड कर रहे हैं, इससे ज्यादा नहीं कर रहे, आपने ये अज्यूम करना है। उसके बाद each country has two factors of production, labour and capital. यानी प्रोडक्शन के लिए फोर फैक्टर्स नहीं है बल्कि टू टू फैक्टर्स हैं, लेबर और कैपिटल। दोनों कंट्रीज के पास वो जब प्रोडक्ट करते हैं किसी चीज की तो दो फैक्टर अप्लाई करते हैं, लेबर और कैपिटल। तीसरी अजम्पशन है each country produce two commodities. हर जो कंट्री है, कोई भी कंट्री है, वो दो चीजें प्रोड्यूस करता है, इससे ज्यादा नहीं प्रोड्यूस करता। एक चीज होती है लेबर इंटेंसिव और दूसरी होती है कैपिटल इंटेंसिव। अब लेबर इंटेंसिव का मतलब यह है कि जिस चीज में लेबर की क्वांटिटी ज्यादा लगे, लेबर की इंडाउमेंट ज्यादा हो, वो लेबर इंटेंसिव होती है। और जिस चीज को प्रोड्यूस करने के लिए कैपिटल की इंडाउमेंट ज्यादा हो, वो कैपिटल इंटेंसिव होती है। नंबर फोर पे आपने ये अज्यूम करना है कि there is perfect competition in both commodity market and factor market. देखिए कमोडिटी मार्केट कौन सी है जिसमें दो चीजें प्रोड्यूस की जा रही हैं, वो कमोडिटी मार्केट है, चीजें जो बनाई जा रही हैं। और फैक्टर मार्केट में लेबर और कैपिटल है, तो दोनों मार्केट्स में परफेक्ट कंपटीशन है। You know well के परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है कि लेबर में और कैपिटल में होमोजिनाइटी है, सेम यूनिट्स होते हैं, उनकी एफिशिएंसी सेम होती है, लार्ज नंबर ऑफ प्रोड्यूसर्स होते हैं, large number of sellers, sellers के अलावा प्रोड्यूसर्स के अलावा कंज्यूमर्स लार्ज नंबर में होते हैं, और यूनिफॉर्म प्राइस चार्ज की जाती है लेबर की, कैपिटल की और प्रोडक्ट्स की। इसको हम परफेक्ट कंपटीशन कहते हैं। नंबर फाइव पे all productions, all production functions are homogeneous of the first degree, यानी वो फर्स्ट डिग्री होमोजीनियस है। Is example production function is subject to subject to constant return to scale, constant return to scale, यानी जो प्रोडक्शन फंक्शन है उसमें कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल आ रहा है कि एक कांस्टेंट रेशियो से जैसे आप फैक्टर एंडोवमेंट करते जा रहे हैं वैसे आपको प्रोपोर्शनली आउटपुट आती जा रही है और वो कांस्टेंट है। यानी एक यूनिट लेबर कैपिटल का लगाने से अगर टेन परसेंट प्रोडक्शन आपको रिटर्न आती है तो दूसरा जो यूनिट आप लगाएंगे तब भी टेन परसेंट ही इंक्रीज होगी, तीसरा जो लगाएंगे उससे भी टेन परसेंट इंक्रीज होगी। यानी क्या होगा, जो रिटर्न टू स्केल है, जो रिटर्न आएगी वो कांस्टेंट होनी चाहिए। इसके बाद factors are freely mobile within a country but immobile between other countries, यानी आपने ये अज्यूम करना है कि जो फैक्टर्स हैं, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, लेबर कैपिटल वगैरह, वो with in the country mobile है, मतलब with in the country move कर सकते हैं, एक सिटी से दूसरे सिटी, एक प्रोविंस से दूसरे प्रोविंस, एक स्टेट से दूसरी स्टेट। लेकिन इंटरनेशनली मूव नहीं करते दोनों। आपने ये अज्यूम करना है कि internationally factors of production, labour और कैपिटल मूव नहीं करते, इमूवेबल है। और लास्ट पे two countries differ in factor supply, दोनों जो कंट्रीज हैं उसमें जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन सप्लाई किए जाते हैं लेबर या कैपिटल, वो मुख्तलिफ है, उनकी सप्लाई मुख्तलिफ है, एक जैसी सप्लाई नहीं है दोनों कंट्रीज में। ये कुछ अजम्पशंस थी, लेकिन इसकी अजम्पशंस अभी खत्म नहीं हुई, मैं आपको बाकी की अजम्पशंस भी यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। Each commodity differs in factor intensity, यानी दो चीजें जो बनाई जा रही हैं उनमें एक हर एक जो कमोडिटी है, जो हर एक जो कमोडिटी है उस वो डिफर करती है फैक्टर इंटेंसिटी में, यानी एक चीज के ऊपर अगर लेबर ज्यादा लगती है तो दूसरी पे कैपिटल ज्यादा लगती है, एक चीज लेबर इंटेंसिव है तो दूसरी कैपिटल इंटेंसिव है, ये भी आपने अज्यूम रखना है। उसके अलावा the production function remains the same in different countries for the same commodity. Same commodity के लिए प्रोडक्शन फंक्शन सेम रहता है दोनों कंट्रीज में। For example given, if commodity A requires more capital in one country then same is the case of in other country. आपने ये अज्यूम करना है कि अगर एक कमोडिटी को प्रोड्यूस करने के लिए एक मुल्क में कैपिटल ज्यादा लगता है तो दूसरे में भी कैपिटल ही ज्यादा लगता है। अगर एक मुल्क में एक चीज को प्रोड्यूस करने के लिए लेबर की क्वांटिटी ज्यादा लगती है तो दूसरे मुल्क में भी लेबर की क्वांटिटी ज्यादा लगती है। भाई बात समझ रहे हैं ना आप मेरे साथ?
जी सर, सुन रहे हैं।
जी सर, जी सर, समझ रहे हैं।
उसके बाद उसके बाद there is full employment of resources. Resources मतलब जो भी आपके कंट्री में अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो फुली अप्लाई हो रहे हैं in both countries and demand are identical in both countries. और दोनों मुल्कों में जो डिमांड है वो भी आइडेंटिकल है। मतलब अगर एक मुल्क में इलास्टिक है तो दूसरे में भी इलास्टिक है, एक मुल्क में इनइलास्टिक है तो दूसरे में भी इनइलास्टिक है। तो ट्रेड इज फ्री। और दूसरी बात यह है, आपने ये अज्यूम करना है कि ट्रेड फ्री है between the countries, there are no trade restrictions, मतलब ना टैरिफ है, ना कोटा है, ना कोई पाबंदियां हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, ट्रेड फ्री है in the form of tariff और नॉन टैरिफ बैरियर, कोई बैरियर नहीं लगाए जाते, ठीक है, ये भी आपने अज्यूम करना है। और उसके बाद there are no transportation cost, एक ये भी आपने अज्यूम करना है कि जब आपने चीजें इंपोर्ट करनी या एक्सपोर्ट करनी है तो उसकी ट्रांसपोर्टेशन पे कॉस्ट नहीं आती। ये हेक्शर-ओलिन कहते हैं कि जी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं आती। ये अजम्पशंस थी, यहाँ तक जो अजम्पशंस हैं आपको समझ आई हैं, अजम्पशंस क्लियर हो गई हैं, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं।
जी सर।
ये अजम्पशंस आपने एज इट इज लेनी है, लेकिन आप ये कह रहे थे कि एच ओ क्या है, हेक्शर ओलन कौन है, कैसा है, किस तरह का दिखता है, ये आप देखें। हेक्शर ओलन जिस जिनकी थ्योरी हम डिस्कस कर रहे हैं, ये इली हेक्शर है एक बंदे का नाम, और दूसरे का नाम है बर्टिल ओलन, ठीक है। और ये दोनों, मैंने जो इनकी बायोग्राफी देखी है, ये दोनों एक टीचर है और एक स्टूडेंट है। आगे बढ़ते हैं, the theory explains in two country. Theory जो है ये अप्लाई होती है दो कंट्रीज में, और two factors of production apply होते हैं चीजों को बनाने में, और कमोडिटीज कितनी बनती हैं, टू। तो इस सेंस में हम इसको क्या मॉडल कहते हैं, हम इसको कहते हैं two cross two cross two model, ठीक है, two cross two cross two model framework. What determine the comparative advantage, हम ये देखेंगे कि किस मुल्क को किस पे कंपैरेटिव एडवांटेज है। How trade influence the income of the factors of production, तो जो ट्रेड है वो कैसे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की इनकम को इन्फ्लुएंस करती है, ये कुछ सवालात पैदा होते हैं। हम कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि एचओ मॉडल में किस तरह काम होता है, असल में होता क्या है। द, अगर इस थ्योरी की बात करें तो this theory believes that different countries are endowed with varying proportion of different factors of production. के जो मुख्तलिफ कंट्रीज होते हैं वो जो जब इंडावमेंट करते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की, यानी लेबर की या कैपिटल की, जब उसको लगाते हैं तो वो मुख्तलिफ इंडावमेंट्स करते हैं, वेरी करती है वो प्रोपोर्शन चीज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को लगाने के प्रोपोर्शन वेरी करते हैं। Secondly, some countries have large population and uh, large labor resources. The other have abundant abundance of capital but short of labor reserves. तो इसमें होता यूं है कि ऐसा भी हो सकता है कि कुछ कुछ कंट्रीज में लेबर जो है वो ज्यादा हो, वो लेबर अबंडेंट कंट्री हो लाइक पाकिस्तान, और कुछ कंट्रीज जिनमें कैपिटल ज्यादा हो वहां पे लेबर कम होती है, वो शॉर्ट होती, तो उनको आप कैपिटल अबंडेंट कंट्रीज कहते हैं। Capital abundant country uh, presents a higher capital ratio than what the labor abundant country presents. तो जो कैपिटल अबंडेंट कंट्रीज हैं वो कैपिटल की रेशो ज्यादा लगाते हैं as compare to labour and as compare to other country trading partner.
Thus, a country with large labor force will be able to produce those goods at lower cost that involves labor intensive uh, method of production. तो अब बात ये हो रही है कि वो कंट्री जिसमें लेबर फोर्स ज्यादा है वो कंट्री इस काबिल होगा कि वो गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करने के लिए लोअर कॉस्ट पे प्रोड्यूस करने के लिए वो क्या करेगा, लेबर इंटेंसिव टेक्निक लगाएगा, ज्यादा क्वांटिटी लेबर की इस्तेमाल करेगा, यानी ऐसा मोड ऑफ प्रोडक्शन या मेथड ऑफ प्रोडक्शन लगाएगा, ऐसी टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन लगाएगा कि लेबर की क्वांटिटी ज्यादा लगे as compare to capital. Similarly the country, uh, which, uh, with large supply of capital will specialize in those goods that involve capital intensive mode of production. तो ये इस तरह ऑपरेट करता है। ये चीजें आपने जहन में रखनी है जब भी आप heckscher ohlin theory के बारे में एक्सप्लेन करने जा रहे होते हैं।
Okay sir.
गुड हो गया। द फार्मर <clears throat> बाद वाले कंट्रीज की जो हम बात कर रहे थे, former country will export its labour intensive goods to the latter and import capital intensive good therefrom. यानी होता ये कि वो मुल्क जो लेबर ज्यादा लगाकर एक चीज को प्रोड्यूस करता है, तो जिसमें वो लेबर ज्यादा लगा के जिस चीज को प्रोड्यूस करता है वो दूसरे कंट्री को एक्सपोर्ट कर देगा, और वही दूसरा कंट्री जो इंपोर्ट कर रहा है लेबर इंटेंसिव कमोडिटीज वो अपनी टेरिटरी में, अपने मुल्क में कैपिटल इंटेंसिव चीजें बनाएगा, यानी वो चीजें बनाएगा जिन पे कैपिटल का प्रोपोर्शन ज्यादा लगता है और उनको दूसरे कंट्री को एक्सपोर्ट कर देगा जहां से उसने लेबर इंटेंसिव कमोडिटीज इंपोर्ट की हैं। बात समझिए आप मेरी?
ਅੱਛਾ ਕਿਦੋਂ ਅੱਛਾ।
जी sir.
After, after the trade both the countries will have both types of goods at least cost. तो जब ट्रेड हो जाती है तो दोनों countries will have both types of goods, फिर उनके पास दोनों कंट्रीज के पास दोनों गुड्स होती हैं, ठीक है, और वो भी लीस्ट कॉस्ट पे, कम कॉस्ट पे। All this means that the theory holds good if the capital abundant country has distinct preference, uh, for the labor intensive goods and the labor abundant country has distinct preference for the capital intensive goods. If it is not, the theory may not hold. तो ऐसा होना जरूरी है कि जो कैपिटल अबंडेंट कंट्री है वो प्रेफर करेगा लेबर इंटेंसिव कमोडिटीज को, और जो लेबर अबंडेंट कंट्री है वो कैपिटल इंटेंसिव कमोडिटीज को प्रेफर करेगा टू इंपोर्ट।
Again, the theory does not hold good if the labor abundant country is technologically advanced in capital intensive goods. यानी उसको टेक्नोलॉजिकली कैपिटल इंटेंसिव कमोडिटीज में एडवांस उसको नहीं होना चाहिए। Uh, और the capital abundant country is technologically advanced in the production of labour intensive good, तो फिर थीरी जो है अगर ऐसा होगा तो थीरी फिर होल्ड नहीं करेगी। अब इसमें जो, जो अबंडेंस है, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की अबंडेंस है या उनकी प्राइस रेशो का डिफरेंस है, वो मैं आपको थोड़ा सा इस तरह दिखाता हूं। यहाँ पे देखें फैक्टर इंटेंसिटी कैपिटल के टू, यहाँ पे के टू का मतलब कैपिटल टू है, दूसरे कंट्री का कैपिटल, कैपिटल के टू मतलब capital of country two, capital of nation two. और इस लेबर का मतलब क्या है कि labour of nation two greater than K one capital of country one divided by L one labour of country one.
हाँ जी ਦੱਸੋ।
तो अब इसमें, इसमें जिसकी तरफ ग्रेटर देन का साइन है कि K two over L two greater than K one over L one, इसका क्या मतलब है कि ये, ये जो एक नेशन टू है वो कैपिटल इंटेंसिव कमोडिटीज बनाती है और उसमें कैपिटल ज्यादा है एज कंपेयर टू लेबर। ठीक है, के टू ओवर एल टू क्या है, मतलब ये इसमें कहना ये चाहता है कि जो नेशन टू है उसमें कैपिटल ज्यादा है, वो कैपिटल अबंडेंट कंट्री है। लेट सपोज कि उसमें जो कैपिटल है वो है टेन ओवर लेबर कितना है टू, ग्रेटर देन इसमें कैपिटल है फाइव और इसमें लेबर है सिक्स।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਕੱਲ ਆਵਾਂਗਾ ਨਾ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਵੇਖ
तो जाहिर बात है टेन ओवर टू जो फाइव है that will be greater than zero point something. ठीक है, तो ये वो कह रहा है, यहाँ पे ये आपको समझाने की कोशिश की जा रही है, आपको इनके जो फैक्टर्स हैं, फैक्टर्स की रेशो, फैक्टर्स की रेशो आपको बताई जा रही है। ठीक है, टू का मतलब यहाँ पे नेशन टू है, के का मतलब
जी
ਕੱਲ
कैपिटल है और एल का
ठीक है
ਪਰਸੋਂ ਆਫਿਸ ਸਿੱਧਾ ਆ ਕੇ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ ਟਾਈਮ ਨਾਲ।
मतलब लेबर है।
अब इसी तरह इनकी प्राइस रेशोज भी हम निकाल सकते हैं। प्राइस रेशोज को भी आप इसी तरह कंपेयर कर सकते हैं। असल में मैं आपको ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि आगे डायग्राम आपको बतानी है, तो उसके लिए ये फैक्टर अबंडेंस अगर हमने देखनी हो तो इस तरह देखते हैं। तो P one K over P one, P one कह रहा हूँ, P naught, P naught K over P naught L greater than P K over P L. तो इसमें प्राइस ऑफ कैप, पी के का मतलब प्राइस ऑफ कैपिटल है, पी एल का मतलब प्राइस ऑफ लेबर है। तो अगर ये ग्रेटर है as compare to P K over P L from nation one, तो हम उसे कहेंगे कि वो क्या है, कैपिटल अबंडेंट कंट्री है। ठीक है, जो ग्रेटर होता है वो कैपिटल अबंडेंस उसकी कहलाती है, क्योंकि उसकी फ्रैक्शन ज्यादा होगी। तो ये चीजें आपने अबंडेंस को देखा कि कैपिटल अबंडेंस क्या होती है, या कैप, अ, मतलब फैक्टर इंटेंसिटी, अ, जो है वो किस तरह मतलब हम देखते हैं, किस तरह रेशोज को कंपेयर करते हैं। अब मैं आपको असल में चाहता ये हूँ कि मैं आपको बताऊं कि heckscher ohlin theory in few words है क्या, हेक्शर ओलन की जो थ्योरी है वो क्या है। जब ट्रेड होती है तो लेबर अबंडेंट कंट्री जो होता है export labour intensive commodities, the land abundant country foreign exports of land intensive good food. ठीक है, और in general each country exports the good that makes intensive use of resources that is abundant in that country. ऐसा होता है, यानी वो उसके इंटेंसिव मतलब अगर किसी मुल्क में लेबर ज्यादा है तो वो लेबर इंटेंसिव कमोडिटी को प्रोड्यूस करेगा और उसी को वो ज्यादा एक्सपोर्ट करेगा, कहा ये जा रहा है। और दूसरे कंट्री के लिए आप वाइस वर्सा की बात कर लेते हैं, या फिर मैं आपको कुछ इस तरह बता दूं और regarding Heckscher Ohlin theorem, look at it. The Heckscher-Ohlin theorem says that capital abundant country will exp-, uh, will export the capital intensive good, while the labor abundant country will export the labor intensive good. ये बात अगर आपको समझ आ रही तो ये असल थ्योरी है, हेक्शर ओलन थ्योरी ये है, ये डेफिनेशन है हेक्शर ओलन थ्योरी की मिस शीजा के एचओ थ्योरम सेज क्या कहता है, capital abundant country will export the capital intensive good while the labor abundant country will export the labor intensive good. क्योंकि उसी में, उसी में फायदा होता है, उनको बेनिफिट होता है कि उनकी लेबर या उनकी कैपिटल बचती है, और दोनों आपस में जब ट्रेड करते हैं तो और दोनों उसमें गेन करते हैं, दोनों कंट्रीज को बेनिफिट होता है और जाहिर बात है उनकी पब्लिक की वेलफेयर भी होती है। तो आपको थीरम समझ आ गया और उसकी अजम्पशन समझ आ गई और किस तरह मतलब ये थीरी चलती है या किस तरह हम इसको समझते हैं, अभी ये सारा हमने पीछे डिस्कस किया। अब सवाल रहता है हमारा डायग्राम को कंस्ट्रक्ट करने का इसके अंदर, तो वो डायग्राम आपने कैसे बनानी है। I am going to try to teach you about the diagram. ठीक है, अब चीजें अजम्पशंस आपको याद है, एक जो नेशन टू है वो गुड टू को प्रोड्यूस करती है, जो नेशन वन है, कंट्री वन है, वो गुड वन को प्रोड्यूस करती है। ये अजम्पशंस आपको याद है। अब यहाँ पे हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि जो कंट्री वन है वो गुड वन को एक्स एक्सिस पे हम उसकी गुड वन को शो कर रहे हैं, जो कंट्री टू है उसकी गुड को गुड टू के नाम से हम वाई एक्सिस पे मेंशन कर रहे हैं। ठीक है, अब जो कंट्री वन है वो है, अच्छा एक और चीज मैं यहाँ पे मैं इजाफा कर दूं, इसको हम कह रहे हैं कि ये वाई गुड है, इसको हम कह रहे हैं कि ये एक्स गुड है। और एक और चीज जो वाई है इसको हम कहते हैं कि ये है कैपिटल इंटेंसिव। क्या है ये? कैपिटल इंटेंसिव गुड। और जो एक्स है ये है labour intensive good, labour intensive. हम इसको लेबर इंटेंसिव क्यों कह रहे हैं?
ठीक है।
क्योंकि एक्स गुड को प्रोड्यूस करने पे लेबर ज्यादा लगती है। हम वाई को कैपिटल इंटेंसिव क्यों कह रहे हैं, के इंटेंसिव क्यों कह रहे हैं?
ज़्यादा कैपिटल
क्योंकि उसको, हाँ, उसको प्रोड्यूस करने पे कैपिटल ज्यादा लगता है। ठीक है, अब ये नेशन वन का अगर हम पीपीसी देखें, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर देखें, तो जो नेशन वन है उसका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर ऐसे बनेगा, जिसको मैं अभी येलो में हाईलाइट कर रहा हूं, ऐसे बनेगा। ठीक है, अब ऐसे ये क्यों बन रहा है, ये वाई एक्सिस की तरफ से नीचे क्यों है, 60 और 80 के दरमियान 70 क्यों यूनिट दे रहा है, और ये एक्स एक्सिस की तरफ ज्यादा क्वांटिटी को क्यों ले रहा है ओरिजिन से लेकर 150 तक, 150 तक या 140 तक आफ्टर 120, ये एक्स की ज्यादा क्वांटिटी क्यों प्रोड्यूस कर रहा है कंट्री वन, और वाई की कम क्वांटिटी को क्यों प्रोड्यूस कर रहा है? क्योंकि ये कंट्री है लेबर अबंडेंट और जो एक्स कमोडिटी है वो लेबर इंटेंसिव कमोडिटी है।
मैं फिर रिपीट कर दूं, जो एक्स कमोडिटी है वो लेबर इंटेंसिव कमोडिटी है और जो कंट्री वन है वो लेबर अबंडेंट कंट्री है, इसलिए वो एक्स कमोडिटी को ज्यादा प्रोड्यूस कर पा रहा है क्योंकि उसके पास लेबर ज्यादा अवेलेबल है, उसको लगा के वो एक्स जो कमोडिटी है उसकी ज्यादा प्रोडक्शन दे रहा है, 120 प्लस मतलब वो दे रहा है, जबकि वो कैपिटल इंटेंस अबंडेंट कंट्री है नहीं, कंट्री वन जो है कैपिटल अबंडेंट है नहीं, और कैपिटल इंटेंसिव जो कमोडिटी है वाई वो प्रोड्यूस नहीं कर सकता ज्यादा, वो मैक्सिमम 70 यूनिट उसके प्रोड्यूस कर रहा है। तो पहला production possibility frontier for country one इस तरह क्यों, इस स्लोप का क्यों बना हुआ है, ये बात आपको क्लियर होगी है तो फिर मैं दूसरा बताता हूँ। टेल मी प्लीज।
जी सर, समझ आ गया।
सही है। अब दूसरी नेशन कंट्री टू का देखें तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर कुछ इस तरह बन रहा है, जिसको मैंने अभी रेड हाइलाइटर के साथ हाईलाइट किया है।
80 टू 140।
हाँ, 80 टू 140। अब इसमें जो कंट्री टू है वो एक्स कमोडिटी के 80 यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहा है और वाई कमोडिटी के 140 यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहा है। क्यों ऐसा क्यों है, वाई कमोडिटी के 140 यूनिट क्यों बना रहा है? क्योंकि नेशन टू कंट्री टू जो है वो कैपिटल अबंडेंट कंट्री है और जो वाई कमोडिटी वो प्रोड्यूस कर रहा है वो चूंकि कैपिटल इंटेंसिव है तो ज्यादा कैपिटल उसके पास अवेलेबल है, तो वो लगाकर वाई कमोडिटी की ज्यादा प्रोडक्शन दे रहा है, 140 यूनिट दे रहा है। और दूसरी बात इसकी अगर हम करें कि वो एक्स कमोडिटी को क्यों कम प्रोड्यूस कर रहा है, इसलिए एक्स कमोडिटी के सिर्फ 80 यूनिट वो दे रहा है क्योंकि एक्स कमोडिटी है ही labour intensive commodity, labour intensive commodity, और जो कंट्री टू है वो लेबर अबंडेंट कंट्री है ही नहीं, उसके पास कम लेबर है, जितनी है उतनी लगा के वो मैक्सिमम एक्स की जो क्वांटिटी है वो 80 तक दे सकता है। इसलिए इसका जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर है वो इस तरह बनता है, वो ज्यादा जो क्वांटिटी है वो शो कर रहा है वाई कमोडिटी की, एक्स कमोडिटी की कम शो कर रहा है। तो आपको दोनों कंट्रीज के, कंट्री वन और कंट्री टू के प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर समझ आ गए?
जी सर।
जी अच्छा अच्छा, मैं कुछ अब अब मैं थोड़ा सा आगे और आपको बताता हूँ।
आ गए।
आप अगर देखें तो यहाँ पे इस पॉइंट पे, ए पॉइंट पे, ए पॉइंट पे देखें तो ये ए पॉइंट उसका बिफोर प्रोडक्शन कंजम्पशन है, मतलब बिफोर ट्रेड है, ए पॉइंट बिफोर ट्रेड है।
और जो ए नॉट है ये भी बिफोर ट्रेड है, यहाँ पे प्रोडक्शन हो रही थी। अब अगर आई सी टू बनाया जाए, जैसा कि ये आई सी टू यहाँ पे बनाया हुआ है, ये अगर आई सी टू बनाया जाए तो ये तो दोनों के प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स को टच ही नहीं करता, ये तो बाहर है, ठीक है। अब ये दोनों कंट्री जो है ये कैस मतलब करते क्या है, ये ट्रेड कैसे करते हैं, राइट ना। तो ये मैं आपको अगली डायग्राम में बताता हूँ कि उसमें ये ट्रेड कैसे करते हैं और ये गेन कैसे करते हैं और कितना गेन करते हैं। ये डायग्राम अगर आपके पास आती है तो होप सो कि आप इसको कंस्ट्रक्ट कर लेंगे। बल्कि मैं इसकी एक्सप्लेनेशन आपने कैसे लिखनी है वो भी आपको आइडिया होना चाहिए। मैं आपको शॉर्टली इसकी एक्सप्लेनेशन बता देता हूँ। देखें ये एक्सप्लेनेशन आपके सामने आ रही है। इसमें जो कंट्री वन है प्रोड्यूसिंग गुड वन और कंट्री टू जो है इज प्रोड्यूसिंग गुड टू, और जो कंट्री वन है एक्सपोर्टिंग गुड वन और जो कंट्री टू है इज एक्सपोर्टिंग गुड टू, और जो कंट्री वन है वो लेबर अबंडेंट है और जो कंट्री टू है वो कैपिटल अबंडेंट कंट्री है। अगर आपने इसकी डायग्राम की एक्सप्लेनेशन लिखनी है तो, तो customers, customers in both countries have similar taste, दोनों मुल्कों में लोगों का टेस्ट सेम है। If the tastes are too similar the indifference curve one works for both countries. अगर उनका टेस्ट सेम होता है तो फिर इंडिफरेंस कर्व वन जैसे पिछले डायग्राम में बना हुआ था, दोनों के पीपीएफ को वो उनको टच कर रहा था तो वो बनेगा, ठीक है। When country is the same level of utility, the indifference curve, uh, will touch the production capacity curve, यानी production possibility frontier of the country 1 in point A and for country 2 in point A naught, uh, uh, presenting the maximum possible volume of production and consumption of each country in the absence of trade. जब वो ट्रेड नहीं कर रहे तो उनकी जो प्रोडक्शंस हैं उनके वॉल्यूम्स ए और ए नॉट पे नजर आ रहे हैं। The tangent line determine the relevant, uh, relative, uh, prices P and P naught. और, uh, दूसरी बात ये कि जो टेंजेंट लाइंस हैं वो क्या बता रही हैं, वो रिलेटिव प्राइसेस को बता रही हैं, जिनका नाम हमने P और P naught लिखा वहां पे, for good 1 and good 2 in country 1 and country 2 respectively. Since as can be seen from the graph, मतलब जो पीछे हमने ग्राफ बनाया उसमें P is less than P naught, तो country one has relative advantage in production of good one and country two in the production of good two. ये आपने उस डायग्राम की एक्सप्लेनेशन अगर आपने लिखनी है तो इस तरह लिखनी है। लेकिन जब बाद में ट्रेड करते हैं, जब दोनों कंट्रीज बाद में ट्रेड करते हैं तो देन किस तरह की डायग्राम बनेगी? देन इस तरह की डायग्राम बनेगी। वही प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर है 140 80 वाला, और जो गुड नेशन वन है उसका वही 70 और 120 प्लस वाला वो है, ठीक है। और बिफोर बिफोर ट्रेड उनके जो प्रोडक्शन हो रही थी वो ए पॉइंट पे हो रही थी और ए नॉट पॉइंट पे हो रही थी, आ, लेकिन आ, बाद में जब वो ट्रेड करते हैं आपस में तो ट्रेड कैसे करेंगे? आपने ये करना है कि दोनों के प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स को एक कॉन्ट्रैक्ट कर्व से मिला देना है। पहले वाला काम आपने किया हुआ है, मैं उस कॉन्ट्रैक्ट कर्व को रेड हाइलाइटर से हाईलाइट कर रहा हूँ। स्केल रख के आपने क्या करना है कि एक कॉन्ट्रैक्ट कर्व की मदद से आपने दोनों के प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स को क्या कर देना है, उनके ऊपर टेंजेंट्स बना देने हैं। एक टेंजेंट का नाम होगा क्या भला, बी वन, और दूसरे टेंजेंट का नाम क्या होगा, बी होगा, जिनको मैंने अभी टिक किया है। अब होना क्या है कि आपने अगर आफ्टर ट्रेड आफ्टर ट्रेड आपने इक्विलिब्रियम शो करना है तो आप क्या करेंगे, आप एक इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ कर देंगे, इंडिफरेंस कर्व उसी कॉन्ट्रैक्ट कर्व के ऊपर, लेकिन सेंटर में, सेंटर में उसी मतलब वो सेंटर क्या है, ये सेंटर है जहां पे मैंने अभी ब्लू कलर में पॉइंट लगाया, इसको आप आईसी बना दें, इस टेंजेंट को लेकर इस तरह आप इंडिफरेंस कर्व बना दें, इंडिफरेंस कर्व का कोई नाम रख दें। यहाँ पे आप दोनों कंट्रीज की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को शो कर सकते हैं। ये जहां पे E is equal to E naught है या E1 है, ये कंजम्पशन शो हो रही है, दोनों कंट्रीज की क्या शो हो रही है, कंजम्पशन शो हो रही है। मैं इसको बता देता हूं, इसको क्या कह रहे हैं, ये क्या है, कंजम्पशन। असल में ये जो आईसी है ये कंजम्पशन को शो कर रहा है, ठीक है। अब दोनों कंट्री जब ट्रेड करते हैं तो क्या होता है, अगर आपने कंट्री टू की ट्रेड को देखना है वो कितना इंपोर्ट कर रहा है और कितना एक्सपोर्ट कर रहा है, तो आपने ये देखना है, इसका फर्क देखना है। इसकी प्रोडक्शन हो रही थी बी पे, लेकिन इसकी कंजम्पशन कहाँ हो रही है, E is equal to E naught पे हो रही है। तो इसकी आप प्रोडक्शन और कंजम्पशन का फर्क देखें, ये और ये, इसका डिफरेंस आप देखें, इसकी प्रोडक्शन और कंजम्पशन का फर्क देखें। इसकी कंजम्पशन कोई ऑलमोस्ट 60 है और इसकी जो प्रोडक्शन है बी वन के ऊपर वो कोई वन टेन है, ऐसे ही है डिफरेंस अगर आप देखें तो। मेरे साथ बोलना भी है माइक ओपन करके, यानी E is equal to E naught पे क्या है, कंजम्पशन है इसकी, कंट्री की क्या है, कंजम्पशन है। ये यहाँ पे इस जगह पे इसकी क्या है, कंजम्पशन है, और इस जगह पे क्या है, उसकी प्रोडक्शन है, ठीक है। अब इन दोनों का जो फर्क है कंजम्पशन और प्रोडक्शन का, वो ट्रेड है। खर्च वो थोड़ा कर रहा है, यानी 60 यूनिट कर रहा है, लेकिन वो प्रोड्यूस कितना कर रहा है, वो 100 प्लस कर रहा है। तो 110 का, 110 का और 60 का डिफरेंस जो आप निकालेंगे, that difference will be called exports of country to. वो कंट्री टू को उतना बेच देता है। 110 में से अगर 6 निकालें तो बाकी क्या बचता है, 50, 50 आएगा ना। तो वो 50 क्या कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है दूसरे मुल्क को। इसी तरह आप दूसरे, दूसरी जो नेशन है उसका भी अगर आप फर्क देखें, उसकी अगर आप ट्रेड, उसकी प्रोडक्शन कंजम्पशन देखें, तो जो कंट्री हमारे पास कंट्री वन है उसकी कंजम्पशन यहाँ पे है, कंट्री वन की कंजम्पशन कहाँ पे है, 90 पे है, इसको आप 90 कह लें यहाँ पे। और इसकी जो प्रोडक्शन है वो कहाँ पे है, ये इसकी प्रोडक्शन है, लेट सपोज के वो है 130, ठीक है, 120 से ज्यादा है तो फिर क्या है, अगर 120 से ज्यादा है तो 130 है। तो आप ये करें कि 120, 130 और 190 का फर्क निकाल लें, उनका डिफरेंस निकाल लें, ठीक है। 130 में से आप 90 को माइनस कर दें, तो जब माइनस करेंगे तो क्या आंसर आ रहा है आपके पास, 40 का। ये 40 वो क्या कर रहा है, ये 40 वो क्या कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है। 40 को क्या करेगा, एक्सपोर्ट कर देगा।